हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक, आज मैं आप सभी को ये स्वेटर डीजाइन बताने वाली हूँ जो कि मैंने एक कलर के उनमें बनाया है और ये 6 फंदो का पैटन है 6 पलस 2 फंदे का ये मैल्टिपल में आप फंदे ले लेंगी इस तरीके से और आप इस डीजाइन को मॉफलर में बना सकती है कैप में, टोपी में, सॉक्स में, स्वेटर में, कार्डिगन में आप इसे हर डीजाइन के स्वेटर में आई इसे अपलाय कर सकती है आप इसे बॉर्डर में भी अपलाय कर सकती है तो फ्रेंस चलिए बनाते हैं इस डिजाइन को तो यहां पर मैंने कुछ फंदे जो है स्लाइमे निकाल लिये हैं सेंपल के तौर पे और एक लाइन मैंने बॉर्डर का सेंपल बनाते हुए उल्टा बीन लिया है तो आपको करना क्या है First Row से मैं आपको बताऊंगी बनाने को तो First Row में हमें इस तरह सभी फंदो को सिधह बीन लेंगे ये पैटर्न जो है थोड़ा सा lighter बीन से धोड़ा सा एक लाइनSet जो है शीमपल बीन करके आपको दूरी बनावत7 लेनी है इस तरह से पूरी स्लाइस second row को उल्टा बीन करके complete करना है इस तरीके से same पहले फंदे को skip करेंगे और सभी फंदों को इस तरीके से उल्टा उल्टा बीन करके wrong side से complete करके हम आ जाएंगे right side तक अब friends इस तरीके से gap हो जाने के बाद है मैंने यहां पर एक line बीन लेने के बाद design और इसके gaping हो गया है तो अब हमें क्या करना है यहां पर देख लिजए पहले फंदे को हम यहांfeed skip कर लेंगे और दो फंदे सिधे बीन लेंगे एक और एक-धर दो फंदे सिधे बीन लेंगे उनको अपनी ओर करेंगे और यहांपर शीक्स फंदे जो हैं उल्टे बिनेंगे one two three four five and six six फंदे इस तरीके से उल्टे बिन लिए उसके बाद फिर उनको वापस पीछे करेंगे और two फंदे सिधे बिनेंगे one and two उनको वापस अपनी और लेकर क्याएंगे और six फंदे उल्टे बिनेंगे यहां पर देखिए one two three four five six इसी को आपको रिपीट करते जाना है six फंदे उल्टे two फंदे सिधे उनको पीछे करेंगे two फंदे सिधे उनको अपनी और six फंदे उल्टे one two three four five and six six फंदे उल्टे two फंदे सिधे अगेन हमें six फंदे उल्टे one two three four five six उनको पीछे और जो भी यहां पर stages बचे हुए हैं उसे हम सिधे ही बीन करके complete करेंगे कुछ इस तरीके से हम इसे complete कर लेंगे first design को अब हम wrong side जाएंगे और wrong side में जो भी यहां पर फंदे हैं उल्टे हैं उसे उल्टे बीनेंगे उनको पीछे करेंगे और यहां पर six फंदे सिधे बीनेंगे one two three four five and six six फंदे सिधे बीनने के बाद उनको अपनी और करेंगे two फंदे उल्टे one and two उनको पीछे six फंदे सिधे one two three four five and यह six पूरी रो हमें इस तरीके से ही wrong side से complete करना है जो जैसा है इसे complete कर लेने के बाद यहां पर दो लाइन उल्टे नजर आ रहे है तो अब हमें क्या करना है पहले फंदे को लपेट लेंगे slime में और वापस से दो फंदों का एक फंदा करेंगे वापस से हमें इसमें एक बार और लपेटेंगे और दो फंदों का एक फंदा करेंगे तो देखे फिस तरीके से six फंदे जो हमारे पास वापस आ गये हैं फिर उनको पीछे करेंगे और यह दो फंदे जो सीधे हैं उसे हम सीधे बीनेंगे कुछ इस तरीके से नजर आएगा वापस उन पीछे ही है और ये दो फंदे हमें एक साथ बिनना है तो आप चाहे तो इसको इस तरीके से उनको लपेट करके बना लें फंदे एक्स्टा और स्केर फिर दो फंदो को इसे एक फंदा बना लेंगे एक फंदा एक्स्टा हुआ एक फंदा बना वापस यह फंदा एकस्टा बना लेंगे और दो फंदो का एक फंदा करेंगे वापस से मून को लपेटेंगे और ये दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे कुछ इस तरीके से नजर आएगा देखे फ्रिंस इसी तरीके से आपको पूरी रोज है बना करके कम्प्लीट कर लेनी है अब इस डिजान को बनाने के बाद रॉंग साइट से हमें सबी फंदों को उल्टा-ल्टा बीन करके कम्प्लीट करना है इस तरीके से देखे यह जो दो फंदे हैं जिसको घटाए हैं उसे भी हम यहां पर उल्टाई बीन करके कम्प्लीट करेंगे जो हमने सिक्स फंदे सी ठीटें भीन addition है और एक एक स्ट्रा फंदे यह तो प्लस यह वाला हिस्सा है जो अलग से फंदे बनाए हैं उसे भी हमें इस तरीके से उल्टे बीन करके कम्प्लीट कर लेना है देखिए अब हम वापस से फर्स्ट ड्रो में हमने यहां पर गैपिंग दिया था हमें सेम यहां पर गैप देना है और पूरी स्लाइड जो है सीधी बीन करके इस तरीके से कम्प्लीट करना है इस तरीके से जो है दो रिजन के बीच में गैप देंगे और इसे हम कम्प्लीट कर लेंगे बीन के तो जैसा कि हमें यहां पर first row सीधा बिन लिया है wrong side से भी हमें इस तरीके से पूरी slide उल्टा बिन करके complete कर लेंगे जैसा कि फिर्स्ट row में हमने बनाय था same हमें उसे तरीके से इसे बना करके complete कर लेना है तो अब तेखिए हम second design यहां पर बनाने वाले हैं तो यह जो बीच में दो फंदों का gap रखे हैं उसे हम लेंगे और इधर से दो फंदे लेंगे और इधर से दो फंदे लेंगे तो यहाँ पर 6 फंदे यहाँ पर complete कर लेंगे उसके बाद 2 फंदे यहाँ gap रखेंगे और यहाँ पर 5 फंदे को इस तरीके से उल्टा बिन लेंगे देखें फ्रेंस इस तरीके से 1 2 3 4 and 5 5 फंदे उल्टे बिन लें उनको पीछे करेंगे यहां पर 2 फंदे सीधे बिन लेंगे 1 and 2 उनको अपनी और करेंगे और 6 फंदे देखेंगे 2 फंदो को हमने बीच में रखा है तो 1 2 3 4 5 and 6 6 फंदे उल्टे हो गए अब यह वाले भी हमने उल्टे बिन लें उसके बाद फिर 2 फंदे सीधे 1 and 2 उनको अपनी और लाएंगे 6 फंदे उल्टे 1 2 3 4 5 and 6 वापस से 1 2 फंदे सीधे 6 फंदे उल्टे 1 2 3 4 5 6 2 फंदे सीधे 1 and 2 इसी तरीके से आपको पूरी रख बीन करके कम्प्लीर कर लेना है और आ जाना है rong side में wrong side में हमें जो फंदे उल्टे हैं उसे ओल्टे बीनने हैं देखेए फें आपको यह हो गए अब हमें wrong side में इसे उल्टा है तो सभा बीनेंगे और यह जो सीधे फंदे हमने लिये हैं दो उसे हमें यहाँ पर उल्टा भीनना है, कैसे देखें, इस तरीके से, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 फंदे सीधे, उनको अपनी उल्टे, उल्टे, उन पीछे, 6 फंदे सीधे, इसको इसी तरीके से हम कंप्लीट कर लेंगे, देखें इस तरीके से हम बिल लेंगे, अब वापस हम वहीं आ गए, जो फर्स्ट वाले डीजैन को बनाया था, यहाँ पर 6 फंदे को, देखें इस तरीके से, यहाँ पर 1 फंदा बना लेंगे, फिर उनको इसे लपेटेंगे, व वापस से उन लपेटेंगे और यह एक फंदा क्योंकि यहां पर 6 फंदे थे इस वज़े से अब जो है यह हो गया उनको पीछे करेंगे और यह 2 फंदे सीधे बीनेंगे वापस से उनको लपेटेंगे और फिर यहां पर 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे वापस से उनको लपेटेंगे दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे वापस तीन बार हमें इस लाइमें इन करना है और यह 6 फंदे को मैनस करके 3 फंदे प्लस 3 फंदे एक्ट्रा बना लें इस तरीके से जो है आपको ये डिजाइन बनाते जाना है इसी को रिपीट करते जाएंगे आप तो बहुत ही खुब्सुरा से डिजाइन बन करके तयार हो जाएंगे और आप इस design को socks में, muffler में, sweater में, cardigan में आप किसी में भी इस design को apply कर सकती है तो उमीद करते हैं आप सभी कोई design पसंद आए होंगे तो अगर पसंद आते हैं तो please हमारे वीडियो को like कर लें और subscribe ने किये हमारे चैनल को subscribe कर लिजे Thanks for watching my video, thank you